हालो एर्वन मैं हूँ सचीन देव शर्मा और आप देख रहे हैं स्टार्ट ट्यू इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अभी जो क्लास 10th एंड 12th के बोर्ड एक्जाम का जो रिजल्ट है हो डेकलियर हो चुका है तो आप वो कैसे चेक कर सकते हैं आप अपने SMS के द्वारा और फोन के द्वारा आपको मैंने इससे पहले जो वीडियो में बताता है कि आप डिजी लॉकर से कैसे अपना रिजल्ट चेक और माक्षे डाउनलोड कर सकते हैं तो वो वीडियो अगर अभी तक नहीं देखिए या आप डिजी लॉकर से डाउनलोड करना चाहत वो डिज़ा जाकरenne देख सकते हैं आपको डिस्कृपशन में लिंग मिल जाएगा यह उपर आ i button भी मैं लिंक देतांगा तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप SMS के दोरा अपना result कैसे दिख सकते हैं और कैसे कर सकते हैं तो description में आपके पास एक link मिल जाएगा description check करेंगे तो तो उसमें आपको link मिलेगा उस link के through आएंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का interface दिखेगा जिसमें मैंने scroll down करके आप देखेंगे तो मैंने बताया है कि आप कैसे कैसे तरीकों से result जो है अपना वो check कर सकते हैं तो वो आप पढ़ सकते हैं और नीचे जब आएंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि मैंने इसमें बताया हुआ है कि आप कैसे अपना जो result है वो SMS और टेलीफोन के द्वारा access कर सकते हैं तो उसे पहले मैं आपको inform करना चाहूंगा कि इस चैनल पर जो है आपको physics and chemistry के class 11th and 12th दोनों classes के hand retained notes मिल जाएंगे तो आप प्लीज एक बार वो notes ज़रूर चेक कर लेना playlist में वहाँ पे आपको class wise and subject wise जो है वो playlist बनी हुई मिल जाएगे तो आप वो ज़रूर चेक कर लेना तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे अपना result देख सकते हैं 10th and 12th का आपको यहाँ पर sms से चेक करने के लिए क्या करना है आपको sms करना है cbsc10 अगर आप 10th का result चेक कर रहे हैं तो फिर इस पेस देना है उसके बाद आपको roll number type करना है फिर इस पेस देना है फिर उसके बाद admit card की जो id है वो आपको text करना है और उसे send कर देना है इस नमर पे ठेक है मैं आपको screen पर भी दिखा दूँगा इधर भी लिखा हुआ है आप website पर भी देख सकते हैं description पर जाके तो इस नमर पे जो है जो आपको दिखे रहा है screen में उस पे आप send कर दीजे फिर से बता देता हूं cbsc10th space roll number space admit card id अगर आप 12th में है तो cbsc12th space roll number space और admit card की id औ उसे इस नमर पे send कर देना है उसके बाद अगर आप phone से अपना result जानना चाते हैं कि phone करके तो आप ये दो नमर यूज़ कर सकते हैं अगर आप दिल्ली में है तो आप ये नमर यूज़ कर सकते हैं 24300699 और अगर आप इंडिया के किसी other part में है तो आप ये वाला नमर नीच 3006 so ये थे आपके दो तरीके कि आप SMS के द्वारा और phone के द्वारा कैसे अपना CBSC का जो result है वो check कर सकते हैं so hope कि आपको idea मिल गया होगा अगर कोई भी doubt हो तो प्लीज नीचे comment करें नीचे comment box में और चैनल subscribe कर लें जैसा कि मैंने बताया आपको इस चैनल पे physics and chemistry के handwritten notes मिल ज सकते हैं और वीडियो को like कर देना वीडियो को जल्दी जल्दी शेयर करें दोस्तों के साथ क्योंकि result आ चुका है website पर बहुत ज्यादा traffic होगा तो आप इससे भी अपना result चेक कर सकते हैं इस तरीके से thank you यह video देखने के लिए